हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो लान्फान ओलज्ज आज मैं आप लोग को यह जो मैं ग्रूप में एक्जाम का पीडियाफ सेंड किया तो उसका ही मैं आभी आप लोग को स्लुशन में बताऊंगा फ्रेंट्स जो लोग मेरे ग्रूप के अभी मैंबर्स नहीं है वो लोग यह वीडियो देख रहे हैं तो अप लोग ग्रूप में 50 questions था इसमें मैंने आप लोगो 30 minutes दिया था रात के 9 बज़े आप लोगो question स्टार्ट हुआ था and 930 में आप लोगो solution आप लोगो में अपलोड कर दिया तो यही है आप लोगो question paper जो है आप लोगो यह WCS and food and उसका clerical जितना भी कि आप लोगो सब exam point of view से बहुत ही important है यह economics का question मैंने ट्राइ किया है आप लोगो compilation एक पुरा economics को पकड़ने का तो solution में आते हैं friends तो चले फाइला question who is the father of economics in father of economics को बोलते हैं अब यहाँ पर बहुत लोग चानक क्या मार देंगे चानक क्या अगर सिर्फ आये तो आप लोग का एडम स्मीथ होगा option B यहां पर इंडियन एकनोमिक्स के फादर कौन है वह चानक क्या है और दादा भाहि नरोजी इंडियन modern economics के फादर है और पीवी नर्शी में राउ जो है वह आपके इंडियन इकनोमिक्स रिफॉर्म्स के फादर है तो यहां पर और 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 ऑप्शन B Adam Smith दोनों को मिक्स करके जो जलता है तो इंडियन एकनोमिक्स हम लोग का मिस्ट इकनोमिक्स है तो इसका करेक्ट अंसर है C second option C is correct answer then third which one of the following is the task of planning commission planning commission का काम क्या है planning commission का काम just plan plan को prepare करना है 5 years plan को 5 year plan तो अभी नितिया एक्स में convert हो गया तो फिर भी 5 year plan को just plan करना है इसको implementation कौन करता है ndec करता है national development council करता है और उसको financing government करता है टेक्सेशन से जितना भी है तो इसका correct answer है third का है then fourth question which one of the following is true about planning commission planning commission के बारे में इन चार option में से कौन सा correct है यहां पर बहुत लोगा confusion रहता है autonomous भी तो है advisory भी तो है then non statutory अगर दे दिया वो भी तो correct होगा तो friends क्या है यहां पर आप लोग अगर चारो option दिया रहेगा तो planning commission हम लोग का extra constitutional है क्योंकि हो हमेरा constitution में बताया नहीं गया है and planning commission non statutory है उसको pass करने के लिए कोई law को law हम लोग को बलाने का जरुत नहीं पड़ा and planning commission आप लोग का advisory है यह जस्ट advice देता है हम लोग को implement करना है या नहीं करना है वो final decision ndc के पास रहता है तो planning commission इजे advisory body अब यहां पर friends बोद लोग बोल दोगे autonomous भी तो है autonomous अगर friends अगर question में अगर आप लोग का option में non statutory रहता है तो वह पहले tik माना advisory पहले टिक नहीं मानना यहां पर आप लोग का levels of correctness भी देखते हैं तो non statutory पहले आगर रहेगा तो उसको tick माना फिर इसका एडवाईजी रहेगा तो उसको tick मानना और एडवाइजरी भी नहीं रहेगा तो आटोनोमस रहेगा उसको टिग माना तो आटोनोमस होगा आप लोगा जो कनफार्म नहीं है तो उसे बुलते हैं आटोनोमस तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है आपका एडवाइजरी ऑप्शन C अगर आप लोगको क्वेश्चन में आंसर में कन्फीजन हो रहा तो वाट्साप में में से क्वेश्चन डिसकस कर सकते हैं मैं आप लोगका एक्स्प्लेन करें के आची तरह से बता दूँगा इकनोमिक सर्वेश्ट जो पास होता है उसके एक दिन पहले ही हम लोगका एकनोमिक सर्वेश्ट पास करता है तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन A सब्सक्राइब करता है इसको उल्टा देख लीजिए टर्शी सेक्टर से सबसे कम एंप्लॉई होते हैं तो यह है इसका करेक्ट एंसर शिश्ट का िट्रामेंर सेंटेर छेन देडर एट्श्ट का हैं और। 6 नैशनल डेवलोप्रस म तलब 126 प्लाइन का अच्छीी से 85 तो चैसरे करेक़् 9th question, plan का duration हम लोग को क्या है, 1980 से 85 है, तो option C is correct, 9th question, National Development Council was set up in, National Development Council हम लोग को कब set up भो था, यह 6th August 1952 में set up हुआ था, 9th का option A, 10th, in India, the concept of minimum needs and direction and T poverty program, what the innovation of concept planning में बताए गया था, फ्रेंच यह जो आप लोग का गरी भी हटा हुआ है, and minimum needs program, MNPG से बोलते हैं, यह सब आप लोग का सब 5th plan में हुआ था, 4th plan अगार को बोलो तो यह गलत होगा, फ्रेंच यह 5th plan में होगा, 11th, which one of the following is not a dimension of human development index, human development index जो महबूल होग ने किया था, UNDP जो हम लोग बोलते हैं, तो वह यह आप लोग का इसमें कौन-कौन से चीज पगड़ते हैं, तीन चीज पगड़ते हैं, अगर short tricks में जानना चाहते हो, तो lie जूट, LIE, L for life expectancy, I for income, and E for education, तो यहाँ पर A, education का knowledge है, life expectancy है, income है आपका standard of living, तो correct answer यहाँ पर क्या होगा, आप लोग का social status नहीं देखता, human development index, तो 11th का है option A, correct, 12th question, यह, the book which is at the centerpiece of the study of macroeconomics was written by, macroeconomics किस ने लिखा था, macroeconomics हमारे, J.M. के, John Maynard Keynes ने लिखा था, father of macroeconomics, Adam Smith को बोल वाता है, father of macroeconomics, अपका, John Maynard Keynes को बोल वाता है, micro मतलब छोटा economics, and macro मतलब बड़ा economics, the next tab, Loka, inflation is caused by, inflation की होता है, friends, चीजों के दाम बढ़ जाने से, चीजों के दाम कब बढ़ेंगे, जब आपके पास पैसे जादा आजाएगा, तो इसका correct answer option C, increase in money supply, then 14th, open market operation refers to, open market operation का मतलब क्या है, यह purchase and sale of government securities by the RBI, इसका 14th का correct answer option A, 15th, reserve bank of India was nationalized in, reserve bank of India, found हुआ था, आप लोग का 1st April 1935 में, Hilton and Young Commission के थो, बट यह nationalized मतलब स्वादी सिकरम, जो आप लोग का, हम लोग independence के बाद तो nationalized हो सकते हैं, तो independence के बाद हम लोग का nationalized हुआ था, reserve bank of India, 1st January 1949 में हुआ था nationalized, इसका correct answer option B, then 16th, per capita income obtained by dividing national income by, national income से हम लोग total population को अगर divide करेंगा तो हम लोग का capita income मिल जाएगा, तो इसका correct answer option D, total population of country, 17th, when did operation burger passed, operation burger आप लोग को burger दर को जो registration करना पड़ा था tenant का, तो उसको हम लोग operation burger बोलते ही, जो हम लोग का West Bengal में 1978 में हुआ था, इसका correct answer आपका option B, 18th, the main difference between GDP, gross domestic product and GNP, gross national product is इन दोनों के difference के है, GDP के है आप लोग का जो पूरा production income जितना भी हो रहा है, आप लोग का देश के अंदर हो रहा है, उसे GDP बोलते हैं and GNP, देश के अंदर प्लस देश के बाहर जितना भी production income जितना भी है, उन दोनों को बोलते हैं GNP, अब इन दोनों का difference अगर करेंगे तो आप लोग का जो बीदेश सी चीज है income है, उसको हम लोग net foreign income बोलते हैं, तो इन दोनों का difference correct answer है, net foreign income, option C is correct, 19th, the community development program was launched in year, community development program हम लोग का कौन से year में launched हो था यह, फर्स्ट प्लैन में हम लोग का launch हो था, गांधी जैंती में, तो 2nd October 1952 में हुआ था यह, इसका correct answer option C, then 2nd, 20th, which one of the following is not an example of indirect tax, एक tax होता है आपको direct, एक होता है indirect, direct tax जो हम लोग directly government को दे जेते हैं, indirect tax जो किसी के through via government में जाता है, तो indirect tax इन में से कौन सा नहीं है, GST आपको लोग indirect tax है, custom duty indirect है, exercise duty indirect है, agriculture tax आपका indirect नहीं है, यह direct tax है, next है 20 का correct answer option D, 21, inflation brings most benefit to which one of the following, inflation से किसका सबस्यादा फाइदा होता है, option D, debter का सबस्यादा फाइदा होता है, कि वो जो उधार लेता है, debter बोलते हैं, जब person who owns money, माने Rini J होता है, उसको बोलते हैं, हम लोग debter, तो option D is correct answer, then 22, whose signature is found in 1 rupee currency note, 1 rupee note में किसका signature होता है, 1 rupee note में आप लोग का, finance secretary का signature होता है, बोथ लोग finance minister गलती से करके आ जाओगे, finance minister नहीं होता है, और governor का भी नहीं होता है, बाद बाकी जितने भी note है, सब में governor का signature होता है, but only 1 rupee note में, क्योंकि ये इंडिया का currency का symbol है, इसको कभी भी हटाया नहीं जाएगा, जैसे जितने भी पहले से आप लोग के demonetize होते हैं, but 1 rupee note आज तक कभी demonetize नहीं हुआ, और होगा भी नहीं, तो इसको भी भूलते हैं, आप लोग का finance secretary का signature है, 1 rupee note में, then 22 का answer A, then 23, monetary policy is regulated by monetary policy, हम लोग को regulate करता है, किसी भी देश का central bank regulate करता है, central bank of India मतलब एक वोला bank नहीं, central bank मतलब पूरे देश का एक लोता central bank, तो वो हम लोग का RBI को हम लोग अपना central bank बोलते हैं, तो इसका correct answer option C, central bank, तो हम लोग का central bank कौन है, RBI, तो मतलब monetary policy RBI regulate करता है, then question number 24, what is the schedule bank in India, schedule bank किसे बोलते हैं, इंडिया में, schedule bank हम लोग option में देखिया, option C is correct answer, तो it is included in the second schedule of Reserve Bank of India Act, तो Reserve Bank of India के act में जो हम लोग का second schedule है, जैसे हम लोग का constitution में total seven schedule है, वैसे हम लोग का Reserve Bank of India का भी schedule है, तो उसके second schedule में हम लोग का banking के बारे में बताया गया है, next आप लोग का schedule bank के बारे में बताया गया, next 25th, what is repo rate, repo rate किसे बोलते हैं, it is the rate at which the RBI lands money to bank, मतलब क्या है आप लोग का bank मतलब state SBI को पगड़ लेजी, SBI को अगर कोई कभी loan का जुरत पड़ा तो RBI के पास जाएगा, तो RBI से जो उसने loan लिया है, तो RBI उसके उपर एक interest चापाएगा, तो उसे ही बोलते हैं हम लोग repo rate, तो क्या है आप लोग का जो rate हम लोग interest चाप देता है, interest देता है का bank RBI को, एन RBI जो interest चापाता है, तो उसे बोलते हैं हम लोग repo rate, next आप repo rate का full firm repurchase rate होगा, then next है आप लोग का question number 26, the oldest stock exchange of India is, Bombay stock exchange Asia का सबसे oldest है, इंडिया का भी सबसे oldest है, तो यह यह, Bombay stock exchange, then next है 27, in 1921, the presidency banks of Bengal, Madras and Bombay, were nationalized to give birth, यह सब तीन presidency bank थे पहले, तीन presidency bank, Bombay, Bengal and Madras के थे, यह तीनों bank मिलके आपका 1921 में, Imperial Bank of India हो गया, उसे को आज के date में हम लोग जानते हैं, State Bank of India के नाम से, तो इसका correct answer है option D, 28, the first bank established in India was, first bank कौन से था, Bank of Hindustan जो 1770 में हो था, तो इसका correct answer है option A, and 29, Exim Bank, export import जो bank हम लोग बोलते हैं, तो Exim Bank was set up in, Exim Bank हम लोग का 1982 में set up हो था, नबाट के साथ set up हो था, एक साथ होए थे यह लोग, then next है 30, unemployment which occur when workers move from one job to another job, is known as, एक जोब से दूसरे जोब में जो shift होते हैं, for example मानली जी strike हो गया, या कुछ भी एक प्रॉब्लम हो गया, एक बंदा एक जोब में काम कर रहा है, then वह उना जोब उसने छोड़ दिया, then next job में जा रहा है, तो जी 20 का time period होता है, तो उस time period में वो unemployed होता है, आप्सिंग्टन डीसी में है, तो option D is correct answer, 32, value of total goods and services produced in a country, is its GDP बोलते हैं, मतलब country के अंदर ही जो हम लोगा एक साल में, जितना भी goods produced होता है, या services देते हैं, सब हम लोगा GDP के अंदर पढ़ता है, तो gross domestic product is the correct answer, 33, fiscal policy in India is provided by, फिस्कल पॉलिसी कौन हम लोगा regulate करता है, यह फिनास मिनिस्ट्री करता है, फ्रेंज एक monetary policy होता है, एक fiscal policy होता है, monetary policy आपको RBI से regulate करता है, fiscal policy आपको finance ministry रेगुलेट करता है, monetary policy में आप लोगा bank के जो interest rate होते हैं, वो सब up-down होता है, and fiscal policy में आप लोगा जो tax होता है, यह सब control किया जाता है, तो यह आप लोगा difference monetary policy and fiscal policy में, then at which rate Reserve Bank of India borrows money from commercial bank, मैंने पहले बोला किया, state bank को अगर loan का ज़रुद पढ़ा तो RBI से लेगा, तो RBI जो loan देगा, फिर उसके बाद interest लेगा, उसे रेपोरेट बोलते हैं, तो इसका उल्टा कर दीजिए, मतलब अब RBI को loan का ज़रुद पढ़ा हो, direct IMF के पास नहीं जाएगा, पहले आपने ही इंडिया statement, जितना भी bank हैं उनसे पूछेगा, तो मन लीजिए, RBI ने state bank से लोन लिया, अब यह क्या हो गया, उल्टा हो गया, तो इसे बोले हम लोग reverse रेपोरेट बोल देंगे, तो इसका correct answer option C reverse रेपोरेट, the next is question number 35, what is the accounting year of Reserve Bank of India, Reserve Bank of India का accounting year, आप लोग का 1st July से start होता है, 13 June तक चलता है, तो इसका correct answer option B, 1st July से 30 June, यहाँ पर अपरिल मार्स कर दोगे फ्रेंज, वो नहीं है, यह government का accounting year है, government का accounting year आपका 1st April से 30 मार्स तक चलता है, तो Reserve Bank का correct answer option B, 1st July से 30 June तक, then 36, market is a market for, money market किसलिए होता है, यह short term funds के लिए होता है, जो capital market होता है, वो आप local long term funds के लिए होता है, which one of the following controls the insurance business in India, insurance business को कौन control करता है, यह IRDA का full firm होता है, insurance regulatory and development authority, इसका 37 का option D, 38, which one of the following is not an instrument of fiscal policy, fiscal policy जो control करता है, government उसका इन 4 में से कौन सा नहीं होता, instrument, यह OMO जो है open market operation, यह आप लोग का RBI control करता है, यह monetary policy में आता है, तो इसका correct answer option A, बात बगी जितना अभी आपका tax station, public borrowing, उसका public expenditure, अभी यह government control करता है, then 39, the method of calculating the national income are, national income को method का calculate करने का तीन method होता है, production, income and expenditure, तो इसका correct answer सभी correct है, तो इसका all of the above option D होगा correct answer, income method एक होता है, value added method को ही हम लोग production method भी बोलते हैं, expenditure method को ही हम लोग consumption method भी बोलते हैं, तो इसका correct answer option D, all of the above, then 40 question, national income estimates in India are prepared by कौन estimate करता है, national income CSO करता है, Central Statistical Organization करता है, the next step which among the following Indian state does not transact in business through RBI of India, RBI का जितना भी business transaction है, वो सब कहां पर नहीं होता है, जमू और कास्मेर में नहीं होता है, फ्रेंच जितना भी आप लोग को कोई भी स्टेट है कर पूछ लेगा, direct आप लोग जमू में बोल दोंगे, इंडिया का इंडिया का नहीं चलता है, जमू में नहीं चलता, NSSO कहां पर सर्वे नहीं करता जमू में नहीं करता, RBI कहां पर काम नहीं करता रर जमू में काम नहीं करता, जितना भी यह जमू में करता है आपका correct answer हो जाएगा, The next step 42, The BSE Sensex is based on how many stock, BSE कहा है Bombay Stock Exchange, इसका जो index होता है, उसको हम लोग census बोलते है, sensitivity index बोलते है, तो इसका ही जो stock होता है, 30 stock होता है, यहाँ पर आपने National Stock Exchange, NSSE जो इसवा होता है, तो उसमें आप लोग का जो index होता है, उसको nifty बोलते है, ने National Stock Exchange 50, तो उसका stock होता है, आप लोग का total 50 होता है, तो BSE के Sensex का based, कितने stock है, 30 है, तो 42 का option, C is correct answer, then 43, RRBs are owned by, RRB को कौन own करता है, यह Central Bank, and State Bank, and Sponsor Bank, सब लोगी own करता है, total मिलाके, तो इसका correct answer option D, jointly owned by all of the above, इसका percent 4, gross national product minus depreciation, इसका मतलब क्या होता है, net national product होता है, then 45, Navad was established in which plan, Navad हम लोगों का 6th plan में, established किया गया था, Navad exact एकदम date, अगर जानना चाते हो, तो Navad का story सुनी है, Navad का full form है, National, sorry पहले, अब लोगों का Navad, 12th July 1982 में, established हो था, recommendation हम लोगों का दिया था, यह, Cyber MN Committee ने आप लोगों का recommendation दिया था, Navad को form करने की यह, तो यह नवड का story friends, और यह 6th plan में, established हो था, then next है आप लोगों का, full forms, आप लोगों का, full form जानना है, मैंने उपर Navad का full form, इसलिए नहीं बता है, क्योंकि नीचे भी आप लोगों का नवड का full form है friends, तो full form आप लोगों को मैंने पास दिये थे, तो full form में से आप लोगों, पास भी करने हैं, तो SEVY का full form क्या है, SEVY है, Security Exchange Board of India, then है मुर्दा, sorry friends, यह मुर्दा होगा है, मुर्दा नहीं होगा, यह मुद्रा होगा, तो मुद्रा का आप लोगों का full form है, Micro Units Development and Refinance Agency, यह मुद्रा का यह full form है, Next है नबाट, नबाट का full form है, National Bank for Agriculture and Rural Development होगा friends, तो नबाट का full form यह है, TRI का full form होगा, Telecom Regulatory Authority of India, and last है नीती आएब, नीती का full form है, National Institute for Transforming India, यहाँ पर बहुत लोग of transforming India कर देते हो, वो गलत होगा friends, for transforming India होगा, तो नीती का full form है, National Institute for Transforming India, जिसने अभी Planning Commission को हम लोगों को replace किया है, तो friends, आज के वेडियों के लिए इतना ही, अगर आप लोगों को मेरा effort अच्छा लग रहा है, यह पसंद आ रहा है, तो please मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और दोस्तों के आप शेयर कीजिए, और यह जो question paper है, आप लोगों अपने तक ही सीमीत मत रखिया, अपने friends को भी share कीजिए, उन्हों लोगों भी बोलिए, exam देने के, क्योंकि एक test अगर आप market में खाइदने जाओगे, तो आप लोगो 20 से 30 रुपे लग जाता है, तो यह आप लोगो free में मिल रहा है, अपने friends को भी आप लोग support कीजिए, अपने friends को भी help कीजिए, तो तब तक के लिए friends, that's all, thank you, and keep learning and keep watching.